हेलो स्टूडेंट्स ओफोर्थ क्लास सब्जेक्ट हिंदी तूडे आइम गुइंग टू टीच यू लेसन नंबर टू जो की है आपका सोना की नत सोना की नत आपका लेसन नंबर टू है इसके स्टोरी में आपको बता दूंगी अभी और इस लेसन की सैल्फ रिडिंग आप लोगों ने करनी हैं तो एक बार एक सोनी नाम की लड़की होती है जिसको लोग प्यार से सोना कहते थी ठीक है अब वो इतनी सुंदर थी लोग उसको देखकर कहते थी कि सोना तो है वह सेठ घर आने में व्याहिं जाएग गया की जो शादी तो एक सेठ गर में होगी जहां पे उसको छे तोले की नति feeling क्या होती है जो नाक में औरते पहहनती है ना उसको नत्य बोलते हैं ठीक है तो अब धीरे धीरे जैसे सोना बड़ी होती चलिक हो इस बात को समझने लगई और इस बात पर बहुत खुश होती, ठीक है, कि वो तो एक बहुत बड़े घराने में ब्याही जाएगी, और एक नत पहनेगी, नाक में, और लोग उसकी नत को देखकर कहेंगे, कि यह तो सेठी की बई है, ठीक है, और सुन्दर बड़ी इसी सोने की नत पहनने, कि उसको खुशी जो थी उस खुशी में वो उस दर्द को भूल गई जो उसका नाक छिदवाते वक्त उसको हुआ था अब मा उसकी मा क्या कहती कि अपने नाक को साधने के लिए एक चांदी का सूत लगाई रखा करो नाक में ताकि जो तुम्हारा नाक का जो छेद है वो मोटा होता रहे ठीक है जैसे जैसे उसकी आयू बड़ी होती गई उसका नाक का जो छेद है वो भी बड़ा होता चला गया और क्योंकि उसके माता पिता उसको कहते कि इसको चांदी का जो सूत है उसको पहनी रखो ताकि छेद कोटी होगी ठीक है अब जैसे जैसे वह जवान होती गए तो उसके शादी के लिए रिष्टे आने लग गए अब उसके घर पे सबसे पहला रिष्टा एक वृद्ध दियाने के बुढ़ा आदमी आया अब उसका जो लड़का था वो दस दर्जे पड़ा था दर्जे आने की क पढ़ाएंगे अब सोना के फिता ने पूछा कि लड़का करता क्या है तो उसके फिताने कहा कि इसी महीने में दश्मी तैंथ्ट क्लास पास की है उसने और आगे अगर भगवान ने चाहा तो नोकरी करेगा वो तो सोना के पिताने उससे पूछा कि गहने चढ़ाओगे से कोई सेठ थोड़ी ना बनता है आज कल तो थोड़ा ही पड़ले वहीं काफी है मैं अपनी बेटी को ऐसे घर में ब्याओंगा जहां पे छे तोले की नत मिल सके उसको तो ये रिष्टा नहीं हो सकता अब उसके पास में ही एक नत्थु नाम का लड़का बैठा वा था जो व अगर गहले नहीं हुए तो क्या हुआ सुख तो मिलेगा उसको लेकिन उसने नत्थु को सोना के पिता ने नत्थु को डाट दिया और कहा भी खबरदार ऐसी बात दोबारा अगर मुझे निकाली मैं तो अपनी लड़की को एक ऐसे ही घर में शादी करूंगा जहां पे उस का पड़ा लिखा है तो अपने लिए पड़ा लिखा होगा सोना को थोड़ी ना कुछ मिलेगा अब ना तो सोना किसी कुरसी पे बैठेगी ना जंगय जंगय जाके घूमेगी तो फाइदा के लड़के के पड़े लिखेगा अगर किसी अनपड के घर जाएगी चलो कोई ब जबाब कर दिया वह उसके बात बहुत अच्छे सुन्दर पढ़े लिखे लड़कों के रिष्टे आए उसके घर पे लेकिन उन्हों ने ठुकरा दिये उनको चाहिए था छहां से लड़की को सोने की चैंतोले की नत मिल्सके इस बात पर उसके सोना के पिताबी सोना की मा और सोना सारे ही इसी बात प्याटल थे लास्ट में कैसा रिष्टा आ गया जो एक ठेकेदार का लड़का था अनपड़ था बिल्कुल कोई पढ़ा लिखा नहीं था वो वहाँ पे सोना का रिष्टा तै हो गया और शादी हो गई अब शादी से पहले जब की ओरतों की ना बोलती बंद हो जाएगी तो उसने वो दर्द सहन कर लिया अब एक संयोग क्या हुआ कि शादी होते ही ना उसके जो पती थे वो ठेकेदार तो थे यह अब उसको ठेकेदार में मुनाफ़ा होने लग गया अब यह बात देखकर के सांस ससूर को मतलब उनका स खीना फूल गया कि बई शादी होते ही हमें मुनाफ़ा हो गया तो हमारे घर में तो लक्षमी आ गई अब जैसे-जैसे मुनाफ़ा होता चला गया उन्होंने क्या किया जो सोना की छेतोले की नथ थी उसमें सोना बढ़ाते चले गए वो यानिकि उसको भारी करवाते चले कुछ दिन बाद सोना को एक बच्चा हो गया अब जो बच्चा था वो जो सोना गहने पहनती थी वो उनकी चमक से अकरशित होता था और बार बार उनको छेड़ता रहता था खेलने के लिए ठीक है अब जब वो उसको छेड़ता था तो सोना को दर्द होता था अब उसने अ बाठते हुए कहा कि किसी को तो सोना देखने तक को नहीं mिलता और तुझे मिल रहा है तो तू कहा रहे हैं कि मैं इसको नहीं पहनूँगी कि अब नcam 데 जो नत है ना वह सुहाग की निशानी होती है और तू न artists निकाल Χाल्णब एक लिए कह 15-27 re नत का जो वजन था वो इतना हो गया था कि उसकी नाक कटने को हो गई थी बिलकुल सोना ही ठीक है अब इस पर उसकी सांस ने क्या कहा कि नाक तूटती नहीं है क्या अगर तूट जाएगी तो सिल्वा देंगी अब मुनाफ़ा होता गया उनके जो ससुराल वाले थे वो नत मे सोना जुडवाते चले गे और नत का वजन बढ़ता चला गया अब जो नत का वजन था वो दस तोले का हो चुका था अब जैसे ही अगली बार नत निकलवाने के लिए निकाई तो निकलवाने की जरूरत ही नहीं पड़ी वो खुदी तूट गया तो इस यह क्या सोना का ना पारतोले की हो जाएगी मतलब बेशक से उस सोना का नाक तूटता रहे कुछ भी होता रहे लेकिन नत में सोना ऐसे ही बढ़ता रहेगा क्योंकि वो उनकी mentality बन गई थी उनके ससुराल वालों की जो हमें मुनाफ़ा हो रहा है वो किससे हो रहा है यह नत की वज़े से हो रहा है पूरी क्या है लड़की की नाक है ठीक है तो यह अनपड़ों के काम होते ही ठीक है तो हमें पढ़ना लिखना चाहिए लेसन की रीडिंग आप लगाएंगे दोबारा से साल्फ रीडिंग पीचे आपके शब्दार्थ दे रखे हैं जो आपने अपनी कौपी में लिखने है और साथ में लर्न भी करने है अब आप अपका एक्सरसाइज वर्क देखेंगे अभी आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है लिखिद प्रेशन है आपके जिसमें आपको पांच कोशन दे रखें उनके आंसर्स हैं यापे ठीक है नाव सीधा फर्स्ट कोशन फर्स्ट करते थे कि सोना तो किसी सेठ घराने में ब्याही जाएगी जहां छे तोले की नत पहन सके सेकंड का अंसर लिखेंगे नत्थु ने सोना के पिता को समझाया की अगर सोना की शादी पढ़े लिखे लड़के से करेंगे तो उसे सुख मिलेगा जिन्दगी में सोना जरूरी नहीं सुख जरूरी होता है थड़कान से लिखेंगे सोना नत्थ को इसी लिए उतारना चाहती थी क्योंकि अब उसका वज़न काफी बढ़ गया था और वहे नाक में दर्द करती थी फोर्टकान से लिखेंगे सांस ने सोना को डाट कर कहा कि किसी को तो सोना देखने को भी नहीं मिलता और तू कहती है कि मैं नहीं पहनूंगी फोर्टकान से लिखेंगे सोना की नाक नत्थ का वज़न बढ़ने के कारण तूटी नेक्स्ट आपको स्क्रीन पे अभी दिखाई दे रहा है बहुवे कल्पी अप्रेशन और किसने किससे कहा इनकी आंसर है ठीक है तो बहुवे कल्पी अप्रेशन के आंसर आप देखेंगे फस्ट में आएगा वन सेकिंड के आंसर में आएगा थ्री थर्ड में आएगा टू फोर्थ में आएगा वन ओके नेक्स्ट कोशन है आपका किस ने किस से कहा तो फस्ट में लिखेंगे एक व्रध ने कुमा लगा के सोना के पिताजी से कहा नेक्स्ट में लिखेंगे नत्थु ने सोना के पिताजी से कहा थर्ड में लिखेंगे सोना ने नत्थू से कहा फूर्थ में लिखेंगे सोना की सांस ने सोना से कहा फिफ्ट में लिखेंगे सोना के ससुर ने सोना की सांस से कहा ओके नेक्स्ट आपका कोशन है गद्यांश पढ़कर सही उत्तर पर निशान लगा और फिर भाषा ग्यान के तीनों आंसर से ठीक है तो गद्यांश वाले का फर्स्ट में लिखेंगे आप वन सेकंड में भी वन थर्ड में टू फोर्थ में भी टू आगया तब का भाषा ग्यान का फर्स्ट का अंसर आप लिखेंगे जो आपको संटेंस दे रखा उसमें उसकी पर अंडरलाइन करके और साइड में लिखतेंगे सोना के लिए उसके बाद second में उसने को underline करेंगे और side में लिख देंगे लड़के के लिए next में मैं को underline करेंगे सोना के लिए और fourth में यहे को underline करके नथ के लिए next में आपको विपरित आर्थक शब्द और पुनरुक्त दोन्यों को चाट के लिखने हैं तो पहले विपरित आर्थक लिखेंगे पहले में लिखेंगे सुख दुख सेकेंड आजाएगा पढ़ाई लिखाई और थर्ड आजाएगा छोटा बड़ा पुनरुक्त में फस्ट में आजाएगा धीरे धीरे सेकेंड में बार बार और थर्ड में जैसे जैसे फोर्थ आपका व्यक्यांचों के लिए एक शब्द लिखना है आपने तो फस्ट में आ जाएगा अनपड सेकंड में अमीर थर्ड में असहनिय फोर्थ में सुनार फिफ्ट में अनात और सिक्स्ट में अटल इस आरा एक्सरसाइज वक जो अभ्याश का रही है आपने बुक में करने के साथ साथ नोट बुक में भी करना है और उसको लर्न भी करेंगे साथ में ओके